स्रीबांके विहारी वातसले परिवार की और से तीन दिवसिय चल रही दिपावली मेला उत्सो का आज समापन हुआ बता दें जम शेटपुर के भालुबासा सामुदाईक भवन में तीन दिवसिय दिपावली मेला उत्सो चल रहा था जिसका समापन हो गया वहीं समापन के दोरान निर्ति संगीत कायोजन भी किया गया इस मौके पर कथा वाचक लता दिदी मौजूद थी बता दे कथा वाचक लता दिदी ने कहा कि तीन दिवसे दिपावली मेला उत्सव चल रहा था और इसका समापन किया गया है वहीं महिलाओं को रोजगार के प्रति जागरुप भी किया गया है कि मैं यहीं कहना चाहती हूँ कि मैंने यह अध्यात में से रोजगार तक यानि रोजगार के मतलब है कि मैं एक जो कारिकरम कर रही हूँ घर के बंड़े इस सोदेशी घर की महलाओं को बाहर निकाली हूँ और करती हूँ पहले भी मेरा बस इतना कहना है कि यह सिर्फ तीन दिन का ही नहीं मैं तो यह कहती हूँ कि आगे जैसा कि दिसंबर में है नॉम्बर में भी हर महना हमारा यह कारिकरम होगा साथ दिवस्यों जिसमें कथा होगी सत्संग होगे भजन होगे साथ में हमारी बहने जो रोजगार के लिए ह हमारे पास आई हैं इसलिमें कहती हैं कि अध्यात्म से रोजगार तक घर से बाहर तक और बाहर में जाकर अपना एक वर्चस्व कायम करें महिला एक महिला होने के नाते मैं चाहतीं कि सुनातन ध्रम की रच्छा भी हो महिला खुर अपने आपके सबलंबी बने और साथ ही इतन भारित ना रहे और गो अपनी हर मन की जो भाव है वो मन में ही दबा के ना नित और संगीत के साथ जो आज मंतिय पढ़ाव के आये हैं दीप जलाते हुए हम नित संगीत करते हुए फुश्या बाटते हैं आओ हम एक कदर अध्यात्य प्रश्वत हैं जैशी नाविरा देश तीन दिवसिय था आज समापन है 29, 30, 31 तीन दिन का हमारा कार करम रहा आज समापन में हमारे गोविंद के सामने सभी महलाएं गोपियां बन गई और विर्ट संगीत का अनंद ली और एक खुशियां हर महीने हो ये संकल्क लेते और आप सबों का साथ लेते जो सामत्वान है आप जरू हमारे सब जुड़े हमारे सब वासली परिवार से जुड़े और मुश्कुरा कर जिलिगे को जेना से खाते हैं वासली परिवार